Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको बेबी के लिए सेवन एट ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस स्कर्ट बनाना सिखाते हैं। देखिए इसकी इस तरीके से लंबाई एटीन इंच है और इस तरीके से फोर्टी इंच है। ये हमने इसमें से कपड़ा उतार लिया है अलग से ऊपर योग में लगाने के लिए और बेल्ट बनाने के लिए। ये हमने दो पीस लिए हैं इस तरीके से। इसको हम डबल करके रख लेते हैं। टू पीस लिए हैं हमने। ये पहला पीस भी हमने डबल करके रखा हुआ है और दूसरा पीस भी हमने इस तरीके से डबल करके रख लिया है। ये देखिए यहाँ से हम इस तरीके से, फ्रेंड्स एक और बार और बता देते हैं, ये एटीन इंच है और इस तरीके से ट्वेंटी इंच है। ये ट्वेंटी इंच डबल करके रखा हुआ है, खुलकर ये फोर्टी इंच हो जाता है। यहाँ से फोर इंच पर हम निशान लगा लेते हैं इस तरीके से। इतना हम एक साइड से खोलेंगे। यहाँ से हम सिक्स इंच पर निशान लगा लेते हैं। अब कपड़े को डबल कर लेते हैं। ये सिक्स और सिक्स इंच की ही लंबाई और सिक्स इंच की ही चौड़ाई का हमें चकोर कपड़ा लेना है। इस तरीके से हम इसको काट लेते हैं। ये देखिए हमने ये उतार लिया है कपड़ा इस तरीके से अपना। ये हमारा विब है। अब हम इनकी स्टेप उतार लेते हैं। हमें टू स्टेप लेनी है, थ्री इंच की चौड़ी और ट्वेंटी टू इंच की लंबाई में स्टेप को हमें लेना है। इस तरीके से हम इसको एक्स्ट्रा कपड़ा काट देते हैं। ये हमारी स्टेप कट गई हैं। अब ये हमने बेल्ट का कपड़ा लिया है। ये फोर इंच की चौड़ाई में है और ट्वेंटी फोर इंच की लंबाई में है। इस तरीके से हमें बेल्ट अपनी निकाल लेनी है। इसको हम डबल करके इस तरीके से लगाएंगे। ये फ्रेंड्स हमारा फ्रील का कपड़ा है। ये टू फ्रील हमें काटने हैं। ये फोर इंच के चौड़ाई में है और थर्टी इंच की लंबाई में है। हमने इनको दोनों फ्रील को डबल करके रख लिया है। यहाँ से हम वन इंच पर निशान लगाते हैं और इसमें गोलाई कर देते हैं इस तरीके से। इस तरीके से हमने ये फ्रील काट लिए हैं। ये खुलकर इस तरीके से थर्टी इंच के हैं। ये टू फ्रील हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अपने फ्रील को सीधी तरफ से हमें मोड़ना है, गोलाई वाली तरफ से हमें नहीं मोड़ना है। बारीक सी किनारी मोड़ लेते हैं हम दोनों फ्रिल की अपने। फ्रेंड्स ये हमें सीधी तरफ से मोड़ना है। आप चाहे तो इसमें पीकू भी करा सकती हैं।
इस तरीके से हमें दोनों फ्रिल को अपने मोड़ लेना है। ये देखिए हमने फ्रिल मोड़ लिया है, दूसरा फ्रिल भी हमें इसी तरीके से मोड़ लेना है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और इसमें बीच में दोनों फ्रिल को मिलाकर रख लेते हैं इस तरीके से। इस तरीके से हमने दोनों फ्रिल को मिलाकर रख लिया है। अब हमें इसके बीच सेंटर में बिल्कुल कट लगा देना है हल्का सा। अब हम इसको खोल लेते हैं और इसमें चुन्नटें डाल लेते हैं इस तरीके से। आपसे जिस तरह की चुन्नटें आती हों आप उसी तरह की चुन्नटें डाल सकती हैं इसमें। इस तरह की हाथ से चुन्नटें डालने की वीडियो हमने बनाकर अपने चैनल पर डाली हुई है, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आपको सीखनी है तो आप लिंक पर क्लिक कर कर उस वीडियो देख सकते हैं। दोनों फ्रिल में हमें अपने इसी तरीके से चुन्नटें डालकर तैयार कर लेना है। ये देखिए हमने इस तरीके से फ्रिल में चुन्नट डाल ली है, दोनों में हमने सेम चुन्नटें डाली हैं। अब ये हमारी स्टेप है, स्टेप को हम इस तरीके से बीच सेंटर से कट का निशान लगा देते हैं हल्का सा, क्योंकि हमें बिल्कुल बीच से इसमें ये फ्रिल को लगाना है। इस तरीके से हम फ्रिल को रखते हैं, इसके ऊपर कट से कट मिला लेते हैं हम। यहाँ पर हमें फ्रिल को रखना है और इस तरीके से मिलाते हुए इस पर सिलाई लगा देनी है। हमारे दोनों कट बिल्कुल बराबर होने चाहिए मिले हुए, फ्रिल का भी और स्टेप का भी। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। ये देखिए हमारी फ्रिल लग गई है। अब हम इसको यहाँ से जो इतना कपड़ा निकला हुआ है, ये देखिए इस कपड़े को मोड़ते हैं और दूसरी साइड से भी इतना ही कपड़ा मोड़ते हैं और इसके ऊपर रख देते हैं और ऊपर से एक सिलाई लगा देते हैं। इससे स्टेप का ये सारा कपड़ा जो अंदर की तरफ आया हुआ है वो अंदर ही रह जाता है, बाहर नहीं चमकता है। इस तरीके से स्टेप लगाने के, के बाद दोनों में हमें सेम इसी तरीके से स्टेप लगाकर फ्रिल लगाकर अपनी स्टेप को इसी तरीके से बिल्कुल सेम तैयार कर लेनी है, जिस तरीके से हमने ये तैयार की है। ये देखिए कितनी प्यारी सी हमारी स्टेप बनकर तैयार हो गई है। दूसरी स्टेप को भी हमें इसी तरीके से तैयार कर लेना है। ये हमने दोनों स्टेप तैयार कर ली है। ये हमारा बीच का विब है इस पर लगाने के लिए। इस पर हम इसको इसको इस तरीके से लगाना है, लेकिन सबसे पहले इसमें हम तीन तरफ सिलाई लगा देते हैं। इस साइड भी हमें सिलाई लगानी है इस पर और इस साइड भी सिलाई लगानी है। अब हम इसको पलट लेते हैं यहाँ से इस तरीके से। तीन तरफ हमने सिलाई लगा दी है, एक साइड से खुला हुआ छोड़ दिया है।
इसकी नोक निकाल लेते हैं हम किसी भी चीज़ की मदद से। ये देखिए, अब हम यहाँ पर खुले हुए हिस्से पर इसकी सिलाई लगा देते हैं और इस टेप को यहाँ से नीचे से रखकर हमें लगानी है। जहाँ तक भी ये स्टेप आती है विब के साथ वहीं तक हम इस पर सिलाई लगा देते हैं। अब इसके बाद हम अपनी सिलाई को वापस ले लेते हैं दोबारा से पक्का करते हुए। आप यहाँ तक भी सिलाई लगाकर पक्का कर सकती हैं और नीचे तक भी सिलाई को वापस ले जा सकती हैं। इस तरीके से हमारी एक स्टेप लग गई है। दूसरी साइड से भी हमें स्टेप को अपनी इसके ऊपर रखकर इसी तरीके से लगाना है। थोड़ा सा कपड़ा इसके अंदर करना है। यहाँ से भी हम वापस ले लेते हैं और यहाँ तक भी पक्का करके हम निकाल सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमारी स्टेप बनकर तैयार हो गए हैं। विप बनकर तैयार हो गया है ये पूरा। कितना प्यारा विप बन गया है ये। ये स्कर्ट फ्रेंड्स टॉप के साथ डालकर बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है पहनने के बाद। ये हमारा नीचे का घेरा है। इस घेरे पर सबसे पहले हम दोनों को मिलाकर एक सिलाई बराबर में लगा लेते हैं। इस तरीके से हमें सिलाई को लगा लेना है। एक तरफ से हमें घेरा खुला छोड़ना है, सिर्फ एक तरफ से हमें सिलाई लगानी है इस पर। अब हम यहाँ से खुले हुए हिस्से पर से हम इसमें दो तरह की चुन्नटें डाल सकते हैं। इस तरह की भी डाल सकती हैं आप और इस तरह की भी डाल सकती हैं धागे वाली। हम यहाँ पर धागे वाली चुन्नटें डाल रहे हैं। आप इसमें दो तरह की चुन्नटें डाल सकती हैं, जैसी आपको अच्छी लगती हो आप इसी तरह की इसमें डाल सकती हैं। इसी तरह की चुन्नटें पूरे घेर में हम अपने डाल लेते हैं, फ्रंट और बैक के दोनों पीस में। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी चुन्नटें डलकर तैयार हो गई हैं। एक घेरे में हमने डाल ली है, दोनों में बराबर हमें सेम इसी तरीके से डाल लेनी है। अब हम इसको सबसे पहले बेल्ट से माप लेते हैं। हमारी चुन्नटें कम या ज़्यादा तो नहीं है, नहीं तो हम और इसको थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं चुन्नटों को अपनी। अब हमने ये टू इंच की पट्टी ली है और इसको इस तरीके से बैक साइड में रख देते हैं। ये हमें सीधी तरफ को पलटनी है। यहाँ से साइड में से हम बेबी के पहनने के लिए इसको खोल रहे हैं ताकि बेबी को परेशानी ना हो पहनने में। इस तरीके से ऊपर को करते हुए, अंदर की तरफ को कपड़ा करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। ये छोटी छोटी सी दो पट्टी है, हमें अपनी दोनों तरफ लगानी है। सेम इसी तरीके से हमें इस साइड भी पट्टी लगानी है। अब ये हमारी बेल्ट है, बेल्ट को हम यहाँ पर जिधर से हमारा खुला हुआ हिस्सा है उस साइड से हमें लगानी शुरू करनी है और बेल्ट को हमें उल्टी तरफ को रखना है और सीधी तरफ को बेल्ट को पलटना है। ये देखिए, इतना कपड़ा हमें आधा इंच के करीब कपड़ा एक्स्ट्रा निकाल देना है। उल्टी तरफ को फ्रेंड्स हमें बेल्ट रखनी है और सीधी तरफ को पलटनी है। इस तरीके से करते हुए हमें चारों तरफ अपनी बेल्ट को लगा लेना है। ये एक साइड का हिस्सा हमें अंदर की तरफ को उल्टी तरफ को करके रखना है इस तरीके से। दोनों साइड का हमें बाहर नहीं निकालना है, एक साइड का अंदर को करना है जो हमने पट्टी लगाई थी और एक साइड का हमें बाहर को करना है। अब इस तरीके से हम उल्टी साइड को ही बेल्ट को करते हुए जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है बराबर में सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए, इस साइड में भी हम इसी तरीके से सिलाई लगा देते हैं। अब इसको पलट लेते हैं हम, नोक को इसकी निकाल लेते हैं। इस साइड से भी इसी तरीके से करते हुए नोक निकाल लेते हैं हम। अब हमें बेल्ट पर ये हम सीधी तरफ को बेल्ट को पलट लिया है हमने। जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा है वो अंदर की तरफ को करते हुए इस तरीके से ऊपर की साइड में इसमें सिलाई लगा देते हैं। देखिए, हम अंदर की तरफ को कपड़ा करते हुए इसमें सिलाई लगा रहे हैं इस तरीके से। जो नीचे की हमारी चुन्नटों की सिलाई आई हुई है उस पूरी सिलाई को हमें दाब देना है, कहीं से भी वो सिलाई हमारी दिखनी नहीं चाहिए। कपड़े को बिल्कुल बराबर करते हुए अंदर की साइड को मोड़ते हुए पूरी बेल्ट पर सिलाई लगा लीजिए। यहाँ से हम पक्का करके निकाल देते हैं। अब ये देखिए, ये हमारी सिलाई लग गई है। अब हम नीचे की साइड से इस तरीके से इसको साइड से सिलाई लगानी शुरू करते हैं। इस पर एक साइड की सिलाई हमने पहले ही लगाई हुई है, एक सिलाई साइड की सिलाई हम अब लगा रहे हैं इसमें। ये देखिए, एक पट्टी हमारी अंदर को मुड़ी हुई है और एक बाहर को मुड़ी हुई है, लेकिन यहाँ से हमें दोनों पट्टियों को इस तरीके से करते हुए सिलाई लगा देनी है। ये देखिए, इस तरीके से हमारी पट्टियाँ बैठ गई हैं। एक अंदर की तरफ को हो गई है और एक बाहर की तरफ को हमारी पट्टी हो गई है। इसमें हम आई हुक कर लेते हैं या आप काज बटन भी कर सकती हैं। इसके ऊपर हम यहाँ पर एक सिलाई लगा देते हैं और इस तरीके से करते हुए ये देखिए, पहले ऊपर की साइड सिलाई लगा देते हैं। अगर आप चाहे तो ये पट्टी लगा लें, साइड से खोल लें, नहीं तो बेल्ट एक इंच लूज़ रखकर आप बेल्ट को बिना खोले भी तैयार कर सकती हैं। ये देखिए, अंदर की तरफ को हमारी पट्टी लगकर तैयार हो गई है। ये पूरी बेल्ट हमारी तैयार हो गई है। आप इसमें शो के बटन भी लगा सकती हैं या आई हुक भी कर सकती हैं। अब हम अपना नीचे का घेरा मोड़ लेते हैं। ये एक से डेढ़ इंच तक मोड़ सकते हैं हम, क्योंकि इसमें प्रिंट आया हुआ है, इतना ही हमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है। देखिए, चारों तरफ से हमें अपने घेरे को इसी तरीके से मोड़ लेना है। अब हम इसमें विब लगाते हैं जो हमने तैयार किया हुआ है। सबसे पहले हम यहाँ से इस तरीके से करते हुए इसको बीच सेंटर में बिल्कुल निशान लगा लेना है। स्कर्ट को डबल कर लेना है और बेल्ट पे बीच में निशान लगा लेना है। अब हम अपने विब पर जो हमने तैयार किया हुआ है उस पर भी बीच सेंटर में निशान लगा लेते हैं और इसके नीचे रखते हुए इस तरीके से हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है। यहाँ से पक्का कर लेते हैं हम। उसके बाद निशान से निशान को मिला देते हैं। यहाँ से भी हम पक्का कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा विब लगकर तैयार हो गया है। अब दूसरी तरफ की स्टेप भी हमें इसी के सामने लगानी है। इस स्टेप को हम दो तरीके से लगा सकते हैं। एक तो इस तरीके से लगा सकते हैं बिल्कुल से सीधी बैक साइड से, और एक इस तरीके से करते हुए लगा सकते हैं। दोनों तरह की स्टेप लगकर बहुत प्यारी लगती हैं। चाहे आप इस तरीके से लगा लीजिए, ये देखिए इस तरीके से भी आप इस स्टेप को लगा सकती हैं और सीधी भी स्टेप लगा सकती हैं। हम यहाँ पर सीधी स्टेप लगा रहे हैं। इस तरीके से माप कर पहले निशान लगा लीजिए। बिल्कुल इसके सामने ही बैक साइड में ये स्टेप आनी चाहिए हमारी। दोनों साइड से पक्का कर देते हैं और दोनों तरफ की स्टेप लगा लेते हैं इसी तरीके से निशान लगाते हुए। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने फ्रील लगा दी है। साइड में ये विप बन गया है हमारा। टॉप के नीचे हम इसको इस तरीके से पहले टॉप डालकर इसको पहन लेते हैं। ये बहुत ही प्यारी बेबी के लगती है और न्यू डिज़ाइन है ये। देखिए, इस साइड से खुला हुआ हिस्सा है, आप चाहे तो इसको खोल सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी बहुत प्यारी लगती है। एक इंच एक्स्ट्रा रख लीजिए बेल्ट को, खोलिए मत। ये हमारी फ्रंट साइड से है और ये बैक साइड से है। बैक साइड से आप दूसरी तरह से भी लगा सकती हैं, जिस तरीके से हमने बताया था। ये स्टेप इधर और ये स्टेप इधर, इस तरीके से भी विब को लगा सकती हैं इसको।
ये सेवन से एट ईयर बेबी गर्ल के लिए है। इसी तरह के और प्यारे प्यारे डिज़ाइन देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेबी के बहुत ही प्यारे प्यारे से बच्चों के बहुत ही प्यारे प्यारे से डिज़ाइन आप देख सकती हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहनकर इसका लुक कितना प्यारा आ गया है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे से डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।